स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि what is evaporation and the factors affecting evaporation. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है cooling effect of evaporation. Evapor-, evaporation से कौन सा कूलिंग इफेक्ट पड़ता है किसी भी ऑब्जेक्ट में, हमें यही स्टडी करना है। जनरली आप, अ, ऐसा फील किए होंगे कि जब आप कोई स्प्रे अपने बॉडी पे मारते हो, जनरली डियो हो गया या कोई ऑयल हो गया, तो ये आपके बॉडी पे कूलिंग इफेक्ट डालता है। कोई भी स्पिरिट सपोज दैट अपने स्किन पे आप डालते हो तो ये स्पिरिट आपके बॉडी पे कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करता है। तो ये कूलिंग इफेक्ट किस तरह से आता है? जब कोई स्पिरिट हमारे बॉडी के किसी पार्ट पे पड़ता है, स्किन पे, तो स्किन में जो हीट रहती है वो स्पिरिट उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, और जो हीट वो एब्जॉर्ब करता है वो स्पिरिट वो लेटेंट हीट के फॉर्म में होती है, जिस वजह से वो स्पिरिट उस हीट को एब्जॉर्ब करके गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। तो वो latent heat latent heat of vaporisation के फॉर्म में होता है, और लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन हमने पहले स्टडी किया है। तो जब ये heat latent heat of vaporisation के फॉर्म में ये स्पिरिट हमारे स्किन से उतना हीट जब एब्जॉर्ब कर लेता है और गैस में कन्वर्ट हो जाता है, तो हमारे स्किन पे उतने हीट की कमी हो जाती है और ये स्पिरिट हमारे ऊपर कूलिंग इफेक्ट डाल देता है। ओके, तो यही होता है कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation. जब किसी बॉडी पे किसी लिक्विड के इवेपोरेट होने के वजह से उसमें कूलिंग इफेक्ट, ठंडा प्रभाव पड़े, तो इस इफेक्ट को हम कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation कहते हैं। The effect causes cooling on any object by evaporation is called cooling effect of evaporation. वो इफेक्ट जो किसी ऑब्जेक्ट पे कूलिंग इफेक्ट डाले evaporation के द्वारा, वही कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation है। Because in evaporation the liquid that converted into gaseous state absorb the heat energy. क्योंकि evaporation में जो लिक्विड गैसियस स्टेट में कन्वर्ट होता है वो उस ऑब्जेक्ट से उतना लेटेंट हीट के फॉर्म में हीट एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेता है। This is due to the taken of latent heat of vaporisation. यह किस वजह से होता है? वो उस बॉडी से लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के फॉर्म में उतना एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेता है, जिस वजह से उस बॉडी में उतनी एनर्जी की, हीट एनर्जी की कमी हो जाती है और उस बॉडी पे कूलिंग इफेक्ट पड़ता है।
इसके हमें कुछ एग्जाम्पल्स पढ़ने हैं। जैसा कि पहला एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है, if we spray some spirit on our hand it takes latent heat of vaporization from the skin part of our hand. अगर हम अपने हाथ में कोई भी स्पिरिट, जनरली आपके पास ड्यू वगैरह होता है, तो वो अपने स्किन पे आप डालते हैं तो वो गैस में तुरंत कन्वर्ट हो जाता है। अब ये गैस में कन्वर्ट कैसे हुआ है? ये जो स्पिरिट है वो हमारे हैंड के स्किन से हीट एनर्जी लेटेंट हीट के फॉर्म में ले लिया है और इवेपोरेट हो गया है, जिस वजह से हमारे स्किन के पार्ट पे कूलिंग इफेक्ट आ जाता है और उतनी हीट की कमी हो जाती है। यही रीज़न है कि हमारे उस पोर्शन पे हैंड के कूलिंग फील होता है। हमारा नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है, गर्मियों के दिनों में जनरली मटके में पानी रखा जाता है। आप जानते हैं मटके में जो पानी रहता है वो कूल रहता है, ठीक है, मिट्टी का जो मटका होता है। तो गर्मियों के दिनों में अर्थन पॉट जो होता है उसमें वाटर रहता है, तो वो वाटर कूल कैसे रहता है? इसका भी reason cooling effect of evaporation है। क्यों इसका reason cooling effect of evaporation है? ये जो अर्थन पॉट है इसका जो सरफेस होता है, इसका जो सरफेस होता है वो मिट्टी का बना होता है और इसमें टीनी पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे छेद होते हैं। ओके, अर्थन पॉट में छोटे-छोटे छेद होते हैं। ये जो मिट्टी का अर्थन पॉट है इसमें छोटे-छोटे छेद होते हैं। अब इस अर्थन पॉट के अंदर जो वाटर है इन टीनी पोर्स से इस अर्थन पॉट के सरफेस पे आ जाता है वाटर। धीरे-धीरे जो वाटर है इस अर्थन पॉट के सरफेस पे आ जाता है रिसते हुए। ओके, तो जो अर्थन पॉट में पोर्स होते हैं उससे ये अर्थन पॉट के सरफेस पे सिप करते हुए ये वाटर आ जाता है और ये वाटर जो अर्थन पॉट के सरफेस पे आया है ये धीरे-धीरे एटमॉस्फेयर में इवेपोरेट होने लगता है। कैसे इवेपोरेट होता है? इसके बल्क पोर्शन में जो वाटर है, ये अर्थन पॉट के सरफेस पे जो वाटर गया है ये इसके बीच वाले पार्ट से, अर्थन पॉट के बल्क वाले पार्ट से में जो वाटर है उससे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के फॉर्म में हीट एनर्जी ले लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है और गैस में कन्वर्ट हो जाता है सरफेस पे जो वाटर है, जिस वजह से बल्क वाले पोर्शन में उतने लेटेंट हीट की कमी हो जाती है जितना हीट सरफेस वाला जो वाटर गया है पोर्स के थ्रू उसमें जितना लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के फॉर्म में हीट लिया है बल्क पोर्शन वाले वाटर से, जिस वजह से बल्क वाले पार्ट में कूलिंग इफेक्ट पड़ जाता है और बल्क के पार्ट में जो वाटर है, बीच वाले पार्ट में जो वाटर है वो ठंडा रहता है। यही रीज़न है कि गर्मियों के दिनों में हम मटकों में अर्थन पॉट में वाटर रखते हैं। ओके, तो ये मैंने आपको डिस्क्राइब किया कि अर्थन पॉट में जो वाटर होता है वो कैसे कूल रहता है। ओके, तो in hot summer days water is generally kept in earthen pot because water exist in earthen pot does not get hot. The earthen pot has large number of tiny pores on the surface of the water kept seeping from the pores of the outside of the pitcher surface. क्योंकि अर्थन पॉट में टीनी पोर्स होते हैं, जिस वजह से जो टीनी पोर्स हैं अर्थन पॉट में, उसके थ्रू वाटर अर्थन पॉट के जो मिट्टी का पीचर होता है, पीचर के सरफेस पे पहुँच जाते हैं और कंटिन्यूअसली ये रिसाव होता रहता है पानी का। और बल्क के पोर्शन में जो वाटर है उससे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के फॉर्म में ये सरफेस पे पोर्स के थ्रू जो वाटर पहुँचा है वो heat energy latent heat of vaporization के फॉर्म में ले लेता है और हमारा, हमारा जो वाटर रहता है वो कूलिंग इफेक्ट की वजह से ठंडा रहता है। यही रीज़न है कि गर्मियों के दिनों में हम मटकों में पानी रखते हैं। हमारा नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है, आप जनरली देखे होंगे अर्थ का जितना भी पानी है वो एक साथ इवेपोरेट नहीं होता है, क्योंकि अर्थ का जो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। ओके, it should be, जैसा कि यहाँ नोट्स में मैंने डिस्क्राइब किया है, it should be noted that all the water on the earth does not get evaporated due to the high value of latent heat of vaporization of water. Earth का सारा पानी इवेपोरेट इसलिए नहीं होता है कि लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जो है वाटर का वो बहुत ज़्यादा हाई है। आपको मैंने बताया था latent heat of vaporization water का कितना होता है। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे वीडियो के लास्ट में कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ओके, तो इसको याद करिए, आप रिवाइज करते रहिए, जो भी मैं प्रीवियसली आपको लेक्चर दिया हूँ उन सबको आप देखते रहिए वीडियो को। तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जो भी है वाटर का वो हाई होने के वजह से अर्थ का पूरा वाटर एक साथ इवेपोरेट नहीं होता है। कुछ जगहों पे आप देखे होंगे गर्मियों के दिनों में वाटर का छिड़काव किया जाता है, स्प्रिंकल किया जाता है ग्राउंड पे। इस, ये स्प्रिंकल क्यों होता है गर्मियों के दिनों में? Because this water evaporates by taking huge amount of latent heat of vaporization from the ground. तो ये वाटर जो छिड़का जाता है गर्मियों के दिनों में ज़मीन पे, अर्थ पे, वो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के फॉर्म में हीट एनर्जी को ह्यूज अमाउंट में एब्जॉर्ब कर लेता है अर्थ से, जिस वजह से अर्थ पे कूलिंग इफेक्ट पड़ जाता है और वहाँ का एटमॉस्फेयर कूल हो जाता है और वहाँ के आसपास का जो एरिया रहता है वो उतने हीट एनर्जी को लूज़ कर देता है। जब ये वाटर छिड़काव के वजह से जो ज़मीन पे वाटर है वो इवेपोरेट, विलेज वगैरह में देखे होंगे शाम के समय लोग छिड़काव करते हैं वाटर का, तो ये cooling effect latent heat of vaporization के फॉर्म में जब वाटर इवेपोरेट हो जाता है तो ये कूलिंग इफेक्ट हमारे एटमॉस्फेयर में आ जाता है, जिस वजह से हमें कूल फील होता है। तो ये हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल था कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation का। और भी हम एग्जाम्पल अगर चाहें तो देख सकते हैं, गर्मियों के दिनों में इन हॉट समर डेज जब हम हार्ड वर्क करते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे बॉडी पे स्किन पार्ट से स्वेट निकलता है। When sweat evaporates, जब ये स्वेट इवेपोरेट होता है तो हमारे बॉडी में, बॉडी से ये लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के फॉर्म में हीट एनर्जी लेता है, जिस वजह से हमारे बॉडी पे कूलिंग इफेक्ट आ जाता है और हम कंफर्टेबल फील करते हैं। ओके, तो ये भी नेक्स्ट एग्जाम्पल था। इसी तरह से आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे सकते हैं कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation के। Okay, desert cooler causes cooling effect by, cooling effect of evaporation of water. Desert cooler भी एक कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation का एग्जाम्पल है, क्योंकि high temperature, because the high temperature and dryness increase the rate of evaporation. Desert cooler के अंदर जो वाटर होता है वो हाई टेम्परेचर के वजह से ईजिली इवेपोरेट होता है और उसमें कूलिंग इफेक्ट आ जाता है, जिस वजह से उस कूलर से जो एयर निकलता है वो हमें कूल एयर प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो ये सभी जितने भी एग्जाम्पल्स थे वो कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation के थे। तो I hope आप लोगों को कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation समझ में आ गया होगा। मेन पॉइंट जो है कूलिंग इफेक्ट ऑफ evaporation का, वो आपको ये याद रखना है कि ये जो कूलिंग इफेक्ट पड़ता है किसी बॉडी में, ये आपके, ये जो कूलिंग इफेक्ट है किसी भी बॉडी में evaporation जब होता है तो वो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के फॉर्म में कूलिंग इफेक्ट किसी बॉडी पे पड़ता है, जिस वजह से हमको कूल फील होता है। लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन ये आपको याद रखना होगा इस पॉइंट में। ओके, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है प्लाज्मा और Bose Einstein condensed state. Generally आपके लेसन में फाइव स्टेट ऑफ मैटर दिए हैं जो कि आपको स्टडी करना है। जनरली फाइव स्टेट होते हैं मैटर के, solid, solid state, liquid state, gaseous state, plasma state और बोस आइंस्टाइन कंडेंस स्टेट। तो सॉलिड लिक्विड गैस के बारे में तो आप स्टडी कर चुके हैं कि सॉलिड का शेप, साइज, वॉल्यूम डेफिनेट होता है, वाटर का, लिक्विड का सॉरी शेप और साइज डेफिनेट नहीं होता है, वॉल्यूम डेफिनेट होता है। गैस का ना तो शेप डेफिनेट होता है ना तो वॉल्यूम डेफिनेट होता है। इंटरमोलिकुलर स्पेस के बेसिस पे भी आप तीनों में डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो सॉलिड लिक्विड गैस की प्रॉपर्टी के बेसिस पे डिफरेंस मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ कि सॉलिड लिक्विड गैस का डिफरेंस आप अपने नोटबुक में लिख के डिस्क्राइब करके मुझे शो करेंगे। ओके, plasma state मैटर का क्या होता है? ये जो plasma state है ये फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है और ये इसको हम super hot state of matter भी कहते हैं। It is the fourth state of matter. ठीक है, ये फोर्थ स्टेट मैटर का होता है।
बहुत ज़्यादा एट वेरी हाई टेम्परेचर, जो जब बहुत ज़्यादा हम टेम्परेचर किसी गैस का बढ़ा देते हैं, ओके, जैसे हाइड्रोजन हो गया, at very high temperature gases gets ionized, ions के फॉर्म में गैस कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। हीलियम जो है वो अपने आयन के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, हाइड्रोजन भी अपने आयन के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, हीलियम पे दो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। गैसेज आयोनाइजेशन हो जाता है। तो by the ionization at very high temperature plasma state is formed. जब गैस हाई टेम्परेचर पे आयोनाइज्ड हो जाते हैं और आयंस में कन्वर्ट हो जाते हैं तो plasma state का फॉर्मेशन होता है, और plasma state के फॉर्मेशन से गैसेज जो हैं वो ग्लो करने लगते हैं, उनमें चमक आ जाती है आयोनाइज्ड जब हो जाते हैं। तो ये फोर्थ स्टेट है मैटर का। जनरली स्टार्स, सन वगैरह, जितने सन भी एक स्टार है तो आप देखे होंगे उसमें भी plasma state के ही वजह से स्टार्स जो भी हैं, जनरली हमारे सोलर सिस्टम में जो सन है वो plasma state के गैस, गैसेस के आयोनाइज्ड होने के वजह से सन में हाइड्रोजन गैस, हीलियम गैस की मात्रा बहुत ज़्यादा है। तो ये गैसेज जब आयोनाइज्ड हो जाते हैं तो सन जो है वो ग्लो करता है। किस वजह से? plasma state के फॉर्मेशन होने की वजह से, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे plasma state matter का क्या होता है। ये फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर होता है। At very high temperature gases gets ionize, plasma is form. बहुत हाई टेम्परेचर पे जो गैस होते हैं, जैसे हाइड्रोजन हो गया, हीलियम हो गया, नियॉन हो गया, आर्गन हो गया, जितने भी हमारे नोबल गैसेस हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब हमारे नोबल गैसेस हैं। ये सब जब आयोनाइज्ड हो जाते हैं एट वेरी हाई टेम्परेचर तो plasma state का फॉर्मेशन होता है। जैसे कि इसके एग्जाम्पल में मैं आपको स्टार और सन का एग्जाम्पल दे सकता हूँ, क्योंकि यूनिवर्स में हमारे स्टार्स और सन बहुत सारे हैं, तो plasma state हमारे यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा मात्रा में है, ओके। तो ये सन और स्टार्स क्यों ग्लो करते हैं? plasma state जब फॉर्म होता है, इनमें गैसेज जब आयोनाइज्ड हो जाते हैं at very high temperature, then plasma state is form in sun and star. तो ये फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर का है। इलेक्ट्रिसिटी, जब हम अपने नियॉन साइन बल्ब या फिर ट्यूबलाइट वगैरह आप देखे होंगे, जब उसका बहुत लो प्रेशर होता है बल्ब में, ग्लास के अंदर, और जब उसमें हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं, जब उसमें हाई टेम्परेचर आ जाता है, तो उस ग्लास के अंदर नियॉन गैस होती है, ओके। नियॉन गैस या हीलियम गैस जब आयोनाइज होते हैं तो वो जो ट्यूबलाइट बल्ब वगैरह होता है वो ग्लो करने लगता है। ये भी यहाँ पे भी हमारा plasma state का फॉर्मेशन होता है, जिस वजह से बल्ब ग्लो करता है, जिससे हम ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। Fluorescence of neon sign bulb, fluorescence मतलब चमकना। Fluorescence of neon sign bulb is due to Formation of plasma state. Okay, helium and neon ion जब फॉर्म होते हैं तो plasma state का फॉर्मेशन होता है नियॉन साइन बल्ब में। Due to the formation of helium neon ion they starts glowing and these ions are called plasma state of matter. जब ये हीलियम और नियॉन आयन का फॉर्मेशन होता है हाई टेम्परेचर पे तो वो ग्लो होने लगते हैं, चमकने लगते हैं और plasma state का बल्ब में फॉर्मेशन होता है। तो मैं I hope that आपको ये plasma state समझ में आ गया होगा, जो कि फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर का है और यूनिवर्स में ये सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। पांचवा स्टेट जो है मैटर का वो है Bose Einstein condensate. Generally class ninth में आपके बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट के बारे में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं दिया है, क्योंकि आपको क्वांटम, अ, लेवल पे पार्टिकल्स के बारे में क्लास नाइन्थ में स्टडी नहीं करना है, इवन टेंथ में भी नहीं है, इलेवेंथ में आपको स्टडी करना है कि प्ला-, अ, क्वांटम नंबर्स क्या होते हैं। तो बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट जो है ये हमारा फिफ्थ स्टेट होता है मैटर का। ओके, और in 1920 an Indian scientist Satyendra Nath Bose first discover this state of matter. ठीक है, और आइंस्टाइन ने इस, आइंस्टाइन ने जो है इस स्टेट ऑफ मैटर के लिए अप्रूवल भी किया था इनके साथ आकर के। ठीक है, तो ये बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट आपको याद रखना है, फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर का है। 1920 में इंडियन साइंटिस्ट सत्येंद्र नाथ बोस ने दिया था। और ये जो, अ, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट होता है मैटर का, ये इनडिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल्स के मिलने से बनता है। इनडिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल्स मतलब ऐसे पार्टिकल्स जिनको हम तोड़ नहीं सकते हैं, उनको इनडिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल्स कहते हैं। ये इनडिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल्स के थ्रू कैसे फॉर्म होता है ये नाइन्थ में आपकी क्लास में नहीं दिया है। आपके क्लास में बस आपको ये पढ़ना है कि फिफ्थ स्टेट मैटर का होता है, सत्येंद्र नाथ बोस ने दिया था। और ये जब हम बोसॉन्स को कंडेंसेशन कराते हैं, ये इस स्टेट का फॉर्मेशन बहुत ही कम टेम्परेचर पे, जब हम किसी गैस, गैसियस पार्टिकल्स, ये भी गैसियस पार्टिकल्स को, गैस किस तरह के गैस के पार्टिकल्स, जनरली क्वांटम लेवल पे ऐसे पार्टिकल्स जिनको बहुत ज़्यादा सुपर कूल हम करते हैं, जब पार्टिकल्स को 200 super cool temperature, absolute freezing point minus two hundred seventy three point one five degree Celsius पे जब हम गैस के पार्टिकल्स को कूल करते हैं तब इस स्टेट का फॉर्मेशन होता है। अब ये स्टेट कैसे फॉर्म होता है, ये मैं आपको थोड़ा बहुत डिस्क्राइब कर देता हूँ, जनरली आपके सिलेबस में नहीं है, जितना अभी तक मैंने इसके बारे में बताया बस इतना ही आपको पढ़ना है नाइन्थ में, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। इनडिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल्स दो तरह के होते हैं, एक तो बोसॉन्स, ओके, एक बोसॉन्स होते हैं और जनरली और इलेक्ट्रॉन्स, दो तरह के इनडिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, जिनको हम तोड़ नहीं सकते हैं। बोसॉन्स के अंदर फोटॉन्स वगैरह आते हैं। फोटॉन्स क्या होता है? फोटॉन्स लाइट, आप जानते हैं लाइट जो होता है वो छोटे-छोटे टीनी पार्टिकल्स के मिलने से बनता है। लाइट आप जानते हैं सन से जो लाइट निकलती है, लाइट एक एनर्जी का फॉर्म होता है। ये लाइट वेव के फॉर्म में चलता है और ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स के मिलने से बनता है, जिसको हम फोटॉन कहते हैं, ओके। और इलेक्ट्रॉन जो होता है वो एटम के अंदर सब एटॉमिक पार्टिकल होता है। एटम मैंने आपको बताया था कि एटम जो होता है वो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है किसी मैटर का। तो जब ये बोसॉन्स, तो इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट का फॉर्मेशन नहीं होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो उनका जो मूव करने का जो डायरेक्शन होता है वो फ्रैक्शनल मूव करते हैं, मतलब वो एक ही डायरेक्शन में मूव नहीं करते हैं। और ये क्यों एक ही डायरेक्शन में मूव नहीं करते हैं, ये आपको इलेवेंथ में पढ़ना है पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल में, क्योंकि इसके क्वांटम नंबर्स जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। और बोसॉन्स जो होते हैं वो इंटीग्रल मोशन करते हैं, मतलब एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। जब हम एब्सोल्यूट फ्रीजिंग पॉइंट पे, एब्सोल्यूट फ्रीजिंग पॉइंट को minus two hundred seventy three point one five degree Celsius पे इन बोसॉन्स को जब हम, जो कि वेव की तरह नेचर बिहेव कर रहे हैं, वेव की तरह ये चल रहे हैं, जब हम कूल करते हैं तो एब्सोल्यूट फ्रीजिंग पॉइंट पे ये बोसॉन्स जो हैं एक दूसरे के पास आने लगते हैं। आप जानते हैं कि गैस के पार्टिकल्स को कंडेंसेशन हम कैसे करते हैं, गैस को कूल करते हैं तो धीरे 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 वो पास आकर के लिक्विफाई हो जाता है, ठीक है। तो एक तो कंडेंसेशन था, लेकिन बोस, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट का फॉर्मेशन बोसॉन्स के थ्रू कैसे होता है, जब ये बोसॉन्स जो होते हैं इनडिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल्स जो बोसॉन्स हैं, ये इनको एब्सोल्यूट फ्रीजिंग पॉइंट पे हम कूल करते हैं तो ये एक दूसरे के अंदर आने लगते हैं, मतलब ओवरलैप करने लगते हैं, एक दूसरे के अंदर एब्सोल्यूट फ्रीजिंग पॉइंट पे आने लगते हैं, जिस वजह से बहुत ज़्यादा कूल करने पर ये एक्यूमुलेट हो जाते हैं और एक्यूमुलेट होने के वजह से एक न्यू तरह का स्टेट बनता है जिसकी प्रॉपर्टी अदर सारे स्टेट की अदर सारे जो भी फिजिकल स्टेट्स हैं मैटर के उससे डिफरेंट है। इसी को हम बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट कहते हैं।
तो ये super cooled state of matter है बोस आइंस्टाइन कंडेंस स्टेट, और plasma state जो है वो super hot state of matter है, ये आपको याद रखना होगा। ओके, तो इतना मैंने आपको आज आपका लेसन जो है उसके सारे टॉपिक्स कवर हो गए। इसके बाद मैं आपको क्वेश्चंस दूंगा सॉल्व करने के लिए। इस लेसन्स के, इस लेसन से जितने भी क्वेश्चन रिलेटेड हैं, जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उसको हम सॉल्व करेंगे। आज के लिए ही इतना ही। इस वीडियो को आप देखिए और समझिए, और जो भी क्वेश्चन आपको ना समझ में आए, इस, इससे जो भी आपके क्वेश्चंस उठे उसको आप मुझसे पूछ सकते हैं।